कि यहाँ पे दिया हुआ है कि f है वो क्या है कि वन कोमा वन, यानी कि एक सेट दिया हुआ है, यानी कि एक फंक्शन है, ठीक है, बी ए लीनियर फंक्शन है z इंटू जेड, यानी z टू जेड आपका, ठीक है, यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है। तो यहाँ से आपको देखो कि फंक्शन फाइंड आउट करो। अब देखो फंक्शन तो यहाँ पे दिया हुआ है नहीं, लेकिन फंक्शन के बारे में एक लाइन बोली हुई है लीनियर, लीनियर फंक्शन। यदि आपने पॉलिनोमियल पढ़ा होगा तो वहाँ पे आपने लीनियर फंक्शन भी कहीं ना कहीं पढ़ा है। लीनियर फंक्शन का मतलब पॉलिनोमियल की जो डिग्री है वो वन होनी चाहिए, है ना, तो उसको हम लीनियर पॉलिनोमियल बोलते हैं। तो आपको लीनियर पॉलिनोमियल पता होना चाहिए कि क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्यूशन में पहले तो देखो गिवन क्या है आपको, देखो फंक्शन है वो आपको क्या गिवन है, वो है one comma one, two comma three और यहाँ से वन माइनस का वन। ये अभी ये एक फंक्शन है क्योंकि इसमें देखो हर एक एलिमेंट की यूनिक क्या है, इमेज है, तो ये फंक्शन तो है, कंफर्म हो गया यहाँ से। और यहाँ से देखो ये कहाँ कहाँ पे डिफाइन है, z टू जेड टू पे डिफाइन है, इंटीजर टू इंटीजर ही डिफाइन है। अब अपने को फंक्शन तो नहीं दिया बट बोला हुआ है कि क्या बोला हुआ है कि एफ है वो क्या है, एफ इज लीनियर फंक्शन। तो जनरल जो अपना लीनियर फंक्शन होता है ना वो कैसा दिखता है, वो f of x a plus a x plus का बी दिखता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपका क्या है, लीनियर फंक्शन है। अब आपको यहाँ पे इसको फाइंड आउट करना है, लेकिन आपको ये तो पता नहीं ना कि ये क्या है, ये दो अननोन्स हैं, वो आपको नहीं है पता। अब यही हमें निकालना है। तो इस फंक्शन में क्या होता है कि जो हम इनपुट देते हैं ना वो हमें आउटपुट भी देता है। फंक्शन की ये तो बड़ी खासियत है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो पॉइंट आपकी इच्छा हो वो उठा लो, यहाँ से हमें ए और बी की वैल्यू आ जाएगी बस, ठीक है। तो यहाँ से देखो कि क्या है, तो यहाँ पे कि one comma one put in function, function में पुट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से पुट कर दो भाई, तो x की वैल्यू वन और यहाँ से ए एक्स प्लस का b। अब यहाँ से आपको पता है भाई वन पे कितनी वैल्यू फंक्शन की वन है, तो a प्लस का b, a प्लस का b, ये आपके लिए एक इक्वेशन आई। अब इसी में देखो दूसरी वैल्यू पुट करते हैं हम, क्या कि कुछ भी ले लीजिएगा यहाँ से जो आपकी इच्छा हो, minus zero comma one put in equation, put in function, sorry.
Put in equation, put in function, ठीक है, फंक्शन में पुट करो। तो फंक्शन में देखो एफ ऑफ जीरो और यहाँ से ए को जीरो प्लस का बी, अब यहाँ से क्या आएगा बी इक्वल टू माइनस का वन। आई बात समझ में, बी की वैल्यू आपको आ गई माइनस का वन, तो इसमें जो ये आपका है ना b equal to, b equal to minus one, put in equation first, equation first में बी की वैल्यू पुट कर दो, तो यहाँ से क्या आएगा one equal to A minus का वन, तो ए इक्वल टू टू ये आई। तो यहाँ से ए की वैल्यू टू है और बी की वैल्यू क्या है माइनस का वन है, तो इस प्रकार से हमें ए बी की वैल्यू आती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने पास ए बी की वैल्यू आती है, हम क्या करते हैं फाइंड करते हैं। सो देन फंक्शन, तो f of x equal to A की वैल्यू क्या आएगी आपके लिए, ए की वैल्यू क्या आएगी टू एक्स प्लस का, यहाँ से बी की वैल्यू माइनस की वन, तो ये आपके लिए देखो लीनियर फंक्शन आया। इस प्रकार से हम इसका लीनियर फंक्शन फाइंड आउट करते हैं, ठीक है।